पढ़ाओ, पत्नी मत पढ़ाओ।
बेटी पढ़ाओ बीवी नहीं, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों?
हाँ।
जिन लोगों ने भी अपनी पत्नियों को वापस बुलाया है, मुझे लगता है सारे पति अभी भी नहीं बुलाए होंगे।
हम्म। हम्म, हम्म, जी, जी।
मेरा ये विश्वास है, दृढ़ विश्वास है कि अभी भी सारे पति तो नहीं बुलाए होंगे।
हम्म, मैक्सिमम लोगों के मन में ये चीज़ हाँ।
हाँ, लेकिन जो बुलाए हैं ना, मैं कह रही हूँ कहीं ना कहीं उनको खुद पे भरोसा नहीं है, क्योंकि उनको ये पता है कि हम भी तो किसी के ऊपर देखते हैं, तो मेरी बीवी के ऊपर भी कोई देखेगा, कोई ताल मटोल करेगा।
लोग तो ऐसे कह रहे थे कि 156 लोग अपनी वाइफ को लेकर आ गए, कुछ कह रहे थे 130 लोग वाइफ को लेकर वापस आ गए, लेकिन लोगों को भरोसा इसलिए नहीं हो रहा था क्योंकि हमारे पास डेटा नहीं था, हमारे पास कोई ऑथेंटिक प्रूफ नहीं था। लेकिन जब Khan Sir ने बोला तो लगा कि शायद ये जो मजाक मजाक में जो हवा में बातें उड़ रही थी वो कहीं ना कहीं उसमें बहुत ज़्यादा सच्चाई है।
एक महिला की वजह से सारी महिला जाति को शर्मसार होना पड़ रहा है। हमसे सवाल करना, आपसे सवाल करना, बहुत सारी चीज़ें हैं।
ये जितनी बातें आ रही थी कि लोग जो हैं वो अपने पत्नियों को वापस ला रहे हैं, उनका नाम कटा रहे हैं, उनको कह रहे हैं कि भाई अब पढ़ना लिखना बंद करो, आगे चल के अधिकारी बन गई तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा हो जाएगा, शिक्षक बन सकती हो, बैंक का जॉब कर सकती हो, लेकिन अधिकारी मत बनना।
बिल्कुल बिल्कुल,
ये तो मजाक मजाक में लोग ले रहे थे, लेकिन जैसे ही Khan Sir ने अपने वीडियो में इस चीज़ का मेंशन किया कि मेरे क्लास है, बहुत बड़ी बात है क्योंकि Khan Sir पे बहुत ज़्यादा विश्वास है लोगों को।
हम्म, बहुत बड़ी बात।
जब उन्होंने वीडियो के सामने आके कहा था कि मेरे यहाँ से तिरानवे जो महिलाएं हैं उनको वापस उनके पति ले गए और बोले कि भाई हमको नहीं पढ़ाना है, नहीं तो मेरी बीवी भी ऐसा ही कुछ करेगी। Khan Sir ने उनके पति को समझाया भी, लेकिन देखिए इसका प्रभाव कितना ज़्यादा मानसिक तौर पे पड़ा है कि वो लोग माने नहीं, बात नहीं समझे और वापस लेके चले गए। क्या ये जो चीज़ें हो रही हैं, एक की सजा सब काट रहे हैं, इसके बारे में क्या बोलिएगा?
ये बहुत गलत है। एक गलती करता है तो क्या मैं और आप दोनों गलत हैं? बताइए, हो सकता है ये? हाँ, हम मुझसे भी सवाल करता है कि मैम कहीं आप बहुत बड़ी एडवोकेट बन गई तो अपने हस्बैंड को छोड़ दी तो, मेरे से सवाल ये भी आ रहा है।
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन जो महिला आप देख रहे होंगे, जो महिला हर वक्त सच्चाई के साथ है, मैं खुद बोलती हूँ कि मैं भी बहुत ग्राउंड से उठी हूँ, तो ग्राउंड से उठने का मतलब कि लोग जानते हैं कि जीरो का कितना बड़ा महत्व है।
हम्म,
और ये जो एसडीएम साहिबा थी वो जीरो नहीं, वो नंबर वन के तलाश में थी, तो इनको मिल गया चार सौ बीस, चार सौ बीस मिल गया इनको, नंबर वन के तलाश में चली गई दो नंबर में, सारा खेल खेल खत्म।
जी। सारा खेल खत्म।
आप बताइए, आज एक महिला की वजह से सारी महिला जाति को शर्मसार होना पड़ रहा है। हमसे सवाल करना, आपसे सवाल करना, बहुत सारी चीज़ें हैं। कहीं ना कहीं अगर बहुत ज़्यादा समझदार पति होंगे वही ऐसा कर, नहीं कर रहे होंगे।
हम्म,
लेकिन आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से, माध्यम से एक बात बोलूँगी, जिन लोगों ने भी अपनी पत्नियों को वापस बुलाया है, मुझे लगता है सारे पति अभी भी नहीं बुलाए होंगे।
हम्म, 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 जी, जी।
मेरा ये विश्वास है, दृढ़ विश्वास है कि अभी भी सारे पति तो नहीं बुलाए होंगे।
हम्म, मैक्सिमम लोगों के मन में ये चीज़ हाँ।
हाँ, लेकिन जो बुलाए हैं ना, मैं कह रही हूँ कहीं ना कहीं उनको खुद पे भरोसा नहीं है, क्योंकि उनको ये पता है कि हम भी तो किसी के ऊपर देखते हैं, तो मेरी बीवी के ऊपर भी कोई देखेगा, कोई ताल मटोल करेगा, जरूर हो ना हो, यही बात है।
बिहार यूपी के बारे में बातचीत होती है कि मतलब यहाँ पे महिलाओं को बाहर नहीं निकलने दिया जाता है, बेटियों को पढ़ने नहीं दिया जाता है। वहाँ पर पति जो है वो बाहर भेजता है।
तो हम और आप कहाँ की हैं?
सोचिए कि कोई किसी गांव का एक पति जो है वो अपनी पत्नी को पटना जैसे शहर में रहने के लिए छोड़ता है और BPSC जैसे और यूपीएससी यूपीएससी जैसे परीक्षा को मतलब फेस कराने के लिए बैठाता है। ये कितनी बड़ी एक बात है, कितना बड़ा एक स्टेप है।
बहुत बड़ी, बहुत बड़ी, बहुत बड़ी।
वो आदमी जो है वो उठा के और फिर वापस ले जाता है उसी जगह पर। वो उसका कितना भरोसा टूटेगा उस औरत का, वो सपना कैसे चूर होगा जो कहीं पीटी का सपना देख रही थी, मेंस का सपना देख रही थी, इंटरव्यू का सपना देख रही थी और फिर वो लाल बत्ती वाले गाड़ी का सपना देख रही थी।
बिल्कुल बिल्कुल। और आप देखिए ना, जब Jyoti maurya जब ये बनी तो उनसे भी प्रभावित होकर ना जाने कितनी महिलाएं हैं जो पढ़ी है और पढ़ रही होगी, लेकिन आज जब ऐसा करती है तो फिर से एक सवाल उठता है कि क्या महिलाओं को पढ़ाना चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
और एक स्लोगन स्लोगन भी चल रहा है कि बेटी पढ़ाओ बीवी नहीं।
बेटी पढ़ाओ पत्नी मत पढ़ाओ। हम
ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? जिस तरीके से हमारे हमारे देश में महंगाई चरम सीमा पे है, तो हम क्यों ना दोनों मिल के कमाएं।
कमाए,
दोनों मिल के कमाएंगे तो सहयोग रहेगा, भरोसा जरूरी है।
वो भरोसा बना के रखना जरूरी है,
हाँ, पति पत्नी के बीच में भरोसा रहना बहुत जरूरी है।
बहुत जरूरी
पति पत्नी ही क्या, माँ बाप के बीच में आज भरोसा टूट रहा है, तो यहाँ तो पति है। आज देखिए जितने अमीर घर के औलाद है ना, वही उन्हीं के माँ बाप आज वृद्धाश्रम में है।
जी।
नहीं तो गांव घर में जाइए, आज भी माँ घर में ही है, भले वो गोईठा ठोकती हो, ठीक है, भले वो थोड़ा खाना रोटी अभी भी चूल्हा पे बनाती हो, आग वाला जो चूल्हा होता था पहले उस पे, लेकिन है तो घर में।
हम्म हम्म हम्म।
कहीं आज वृद्धाश्रम में तो वो तो नहीं है। आप जाके उठा के देख लीजिए, किसी का पति, किसी का बेटा यूएसए में है, किसी का कनाडा में है, और जो विदेशों में जिनके बच्चे पढ़ रहे हैं वही आज उन्हीं के माँ बाप आज वृद्धाश्रम में सड़ रहे हैं। और यही बात यहाँ हुआ, यहाँ पे यही हुआ, एक गार्जियन बन गया आलोक और Jyoti maurya उसकी बच्ची थी।
आलोक ने जी।
आपको खुद पे भरोसा नहीं है। अगर आपको खुद पे भरोसा होगा ना तो आपकी बीवी कहीं भी पढ़ रही हो, आप उसको वहीं छोड़ देंगे। या तो खुद पे भरोसा नहीं है या तो अपने रिश्ते पे भरोसा नहीं है, ठीक है। अगर आपको भरोसा है या खुद पे भी भरोसा है तो अपनी बीवियों को उड़ने दीजिए जहाँ तक वो उड़ना चाहती है। इट डजेंट मीन्स कि वो एक Jyoti maurya जैसे ही महिला निकलेगी, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, बहुत हद तक होता है। बहुत ऐसी महिला दरोगा के बारे में भी मैंने सुना है कि आज गर्लफ्रेंड थी, कल के जैसे ही दरोगा बन गई, अपने बॉयफ्रेंड को छोड़ दिया गया, है ना।
हम्म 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 हम्म।
तो ये सारा चीज़ बहुत गलत है। अगर कोई महिला भी इस तरीके का चीज़ करती है, मैं उसके खिलाफ हूँ, क्योंकि आपने किसी के भरोसे को तोड़ा है। आपने आप किसी के भरोसे को तोड़ती हैं, किसी के दिल को चकनाचूर हो कर देती हैं, प्यार के शब्द को शर्मसार कर देती हैं।